हेलो फ्रेंड्स आज हम गोल कुंदा डायमंड्स एंड जवैलरी कंपणी ने अपने शेर फोल्डर के लिए जो डिविडेंद रिकूमेंड किया है उसके अमाउंट और रिकॉर्ड डेट के बारे में डिसकस करेंगे कंपणी ने अपने शेर फोल्डर के लिए एक रपया बीज प्रैसा पार रिकूटी शेर का फाइनल डिविडेंड रिकूमेंड किया है कंपणी के शेर का प्राइस चार रहा है 50 रूपिस के एरांड तो कंपणी ने अपने शेर प्राइस पर आरांड 2.5 परसेंट का से लेके 14 गस्त किस तक इनकी बुक क्लोज रहेंगी तो इसके कोडिंग जो रिकोर्ट डेट बनी वो बनी ग्यारा गस्त जभी आपके डीमेट काउंट में ग्यारा गस्त को जहाँ शेर होगा तबी आपको तो एक रप्य है 20 पेसे पर इखोटे शेर के हिसाब से डीविडंड मिलेगा और जो एक डीविडंड डेट बनी वो बनी दस अगस्त और डीविडंड के लिए जो लास्ट बाइंग डेट बनी वो बनी नो गस्त तो जदी आपने जयाशेर नो गस्त जह उससे पहले तरीड़ ढूर्स विलेगा और अध्योटि कुने के लिए सके बार टीवेड़ेंट के अमोंसट हो जाएगी ज़िदी आपके पास एक शिर होने तो आपको मिलेंगे रफे 20 पाइसे जलि 10 शिर होंगे तो आपको मिलेंगे 120 पे मिलें है कि predecessor-